हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग यहां पे whatsapp Ke Message Notification ko kaise hide kar सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप whatsapp के मैसेज का नोटिफिकेशन हाइड करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले गाइज आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो आपको सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को मैनेज एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों को व्हाट्सअप लिखना है। व्हाट्सअप लिखने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको व्हाट्सअप के एप्लीकेशन को ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग जैसे ही इसको ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इस तरीके से दिखाता है। तो यहाँ पे गाइज आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले आ, अपने फ़ोन में जो है एप्लीकेशन परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पे क्लिक नहीं करना है, आपको नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ से आप लोग शो नोटिफिकेशन इनेबल रहेगा इस तरीके से, तो आप लोगों को उसको क्लिक करके इस तरीके से डिसेबल कर देना है। जैसे ही आप लोग इसको डिसेबल करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपके फ़ोन पर जब भी कोई भी आपको मैसेज सेंड करेगा तो आपके फ़ोन के नोटिफिकेशन पैनल पर उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। तो गाइज़ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे व्हाट्सएप में मैसेज नोटिफिकेशन को हाइड कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।